Investment के कई सारे ऑप्शंस हैं।
जी जी जी।
हम वो जो पाँच सौ रुपया है हमारे पास में, उसको हम आरडी में भी डाल सकते हैं, उसको दूसरे भी विकल्प हो सकते हैं, तो हम इसमें Stock Market में क्यों जाएं?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। जी जी जी। हाँ, तो बेसिकली क्या है कि देखिए, Stock Market का ना एक हवा सा बना हुआ है।
हम्म।
तो जनरली क्या है, लोगों के मन में ये धारणा है कि Stock Market सही जगह नहीं है Investment करने के लिए।
हम्म। राइट।
तो उसका एक छोटा सा एग्जांपल मैं अगर आपको दूं तो एक दिन मैं पैसे थोड़े से इन्वेस्ट कर रहा था Stock Market में अपने लैपटॉप पे बैठ के, तो उस पर चार्ट भी था ऐसे करके।
हाँ।
तो मेरे फादर एकदम से रूम में आ गए, उन्होंने देखा कि क्या कर रहा है राहुल।
हम्म।
मैंने कहा पापा कुछ पैसे थे मेरे पास, वो इन्वेस्ट कर रहा हूँ मार्केट में।
हम्म।
तो फिर ही सेड कहाँ पर? मैंने कहा Stock Market में।
हम्म।
तो उन्होंने छूटते ही बोला, तुझे पता तू क्या कर रहा है? मैंने कहा पापा Stock Market में इन्वेस्ट कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा Stock Market रेत की एक दीवार है, कब ढह जाएगी पता भी नहीं लगेगा और सीधा मुंह के बल गिरेगा।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
मैं एकदम से हैरान हो गया।
हम्म।
मैंने कहा पापा आपने Stock Market में कभी इन्वेस्ट किया है?
हम्म।
तो उन्होंने कहा Stock Market में क्या पूछ रहा है, Stock Market में इन्वेस्ट किया है? उन्होंने सीधे छूटते बोला जितनी तेरी उम्र है उससे ज़्यादा लोगों को डूबते हुए देखा है।
अच्छा, हाँ।
तो आप समझिए कितना इंटरेस्टिंग है ये कि मेरे पापा ने कभी Stock Market में इन्वेस्ट नहीं किया, परंतु उनको ये पता है कि ये एक जुए की जगह है, यानी डूबने की जगह है।
हम्म। हम्म। लोगों से सुना है उन्होंने ऐसा।
इसका मतलब बिल्कुल सही आपने बताया कि लोगों से उन्होंने सुना है या देखा है उन्होंने। तो इसका मतलब क्या है कि कुछ लोग क्या करते हैं, वो गलत तरीके से इन्वेस्ट करते हैं, पर वो इन्वेस्ट नहीं करते, बेसिकली वो ट्रेडिंग करते हैं।
हाँ। अच्छा, ओके ओके।
हाँ, आज खरीदा कल बेचा, और उस उसके बारे में उनको उतना पता नहीं होता है क्या करना है।
ओके ओके।
और जब वो पैसा उसमें गवा देते हैं तो फिर वो मैसेज किसी और के पास जाता है, तो वो देखता है, तो फिर वो किसी और के पास जाता है।
हम्म।
तो वो इस तरीके से उसका माहौल ऐसा बन जाता है कि जुआ, ये ये जुआ है।
राइट।
तो मैं जब अपने सेमिनार्स में जाता हूँ तो मैं वहाँ भी यही लोगों से क्वेश्चन पूछता हूँ कि Stock Market क्या है। तो धीरे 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 कोई ना कोई बोल ही देता है कि हाँ ये तो जुआ है, इसमें बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जिसके ज़्यादा पैसे हो, डूबे होते हैं उसके पास दर्द होता है तो वो निकल के बाहर आता है।
हम्म। राइट।
फिर मैं मेरा उससे क्वेश्चन होता है कि सर ये आईपीएल क्या है?
हम्म।
तो लोग हंस पड़ते हैं फिर वहाँ पर।
हम्म।
तो फिर फिर मैं उनको बताता हूँ आईपीएल एक क्रिकेट खेलने का एक टूर्नामेंट है, परंतु आपको सभी को पता है कि आईपीएल में भी लोग जुआ तो खेल ही रहे हैं, पर आईपीएल जुआ नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आईपीएल के अंदर लोग गलत तरीके से पैसे का लेन देन करके जुआ खेल रहे हैं, पर आईपीएल एक क्रिकेट का टूर्नामेंट है।
हाँ। राइट राइट।
ऐसे ही Stock Market भी कोई जुए की जगह नहीं है, पर वो जुए की तरह उसको बना दिया गया है। तो फिर Stock Market है क्या?
हम्म।
तो Stock Market के ऊपर अगर आपको समझना है तो एक बुक है वॉरेन बफे की बुक।
हम्म।
मैं इसको इसलिए प्रमोट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे इसको बेचना है ऐसा कुछ है, पर मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इसने मेरी लाइफ बदली है और ये बहुत लोगों की लाइफ बदल सकता है।
प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर शेयर कीजिए सर आप।
तो ये एक बुक है जो वॉरेन बफे के कोच थे बेंजामिन ग्राहम, उन्होंने बुक लिखी थी ये, और इसका नाम है इंटेलिजेंट इन्वेस्टर।
राइट। अच्छा। अच्छा।
मैंने जब ये बुक पढ़ी तो इसमें कोटेशन है, stock market is stock price is not just a ticker symbol. वो एक टिकर सिंबल नहीं है कि ऊपर नीचे होता रहे, it's the price at which you buy the ownership in any company.
Okay. Okay.
So इसका मतलब ये है कि वो ये कहने की कोशिश कर रहा है कि आपको किसी भी कंपनी में अगर ओनरशिप चाहिए तो आप उस पैसे से उसका शेयर खरीद लीजिए और आपको ओनरशिप मिल जाएगी उसमें।
हम्म। राइट। हम्म।
तो इतना ब्यूटीफुल, सोचिए अगर आपकी कोई एजुकेशन भी नहीं है और आप दस हज़ार का भी काम करते हैं या पाँच हज़ार भी आपकी तनख्वाह है और आपके पास हज़ार रुपये भी हैं, समझिए हज़ार रुपये से अगर आपने रिलायंस कंपनी का एक शेयर खरीदा तो आप उसके ओनर बन जाते हैं।
हम्म। हम्म।
अगर रिलायंस दस परसेंट बढ़ेगा तो आप भी दस परसेंट बढ़ेंगे।
हम्म।
कितना सुंदर है। अगर आप आ, आपको आज पैसा रेज करना है, पार्टनर बनना है किसी कंपनी का, डीएलएफ का या किसी का भी, तो आपको कैसे क्या पूछेंगे आपसे? आपसे पूछेंगे कि भाई कितना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हो, तब जाके फिर आपसे बात करेंगे कॉफ़ी पिलानी है कि नहीं पिलानी, राइट।
हम्म। हम्म।
यहाँ पे आपको किसी से नहीं पूछना, कोई एजुकेशन बैकग्राउंड नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए। आजकल तो इतना आसान है कि फ़ोन पे भी आप ये सब कर सकते हैं। तो आप पाँच सौ रुपये से हज़ार रुपये से बिजनेसमैन के साथ हिस्सेदारी कर सकते हैं।
राइट राइट। तो कहाँ इन्वेस्ट करें सर?
हाँ, तो कहाँ इन्वेस्ट करें, हम फिर वापस आते हैं उस पर, हम अर्थव्यवस्था में इन्वेस्ट करें। अर्थव्यवस्था का मतलब आज इस वीडियो के थ्रू मैं ये बता रहा हूँ कि अर्थव्यवस्था का मतलब है कि हम भारत की टॉप 50 कंपनी के साथ जुड़ जाएं, और उसका मतलब है निफ्टी इंडेक्स फंड, यानी निफ्टी मतलब निफ्टी 50, और उसका एक फंड आता है, ये भी बेसिकली म्यूचुअल फंड है, तो उस फंड में आप पैसा निवेश करें।
ठीक है। हम्म। अच्छा। अच्छा, ओके।
तो अब साथ में ये बताता हूँ मैं कि निफ्टी इंडेक्स फंड में आपको निवेश करना है।
राइट।
हाँ जी, निवेश करने के दो तरीके होते हैं। जब आप निवेश करेंगे तो आपको ध्यान देना है कि Nifty index fund direct, direct word का स्पेशल ध्यान रखना है आपको।
हम्म। हम्म। हाँ।
डायरेक्ट, अगर डायरेक्ट वर्ड वहां पे नहीं लिखा होगा तो वहां पे एक वर्ड लिखा होगा रेगुलर।
अच्छा, ओके।
रेगुलर तो बेसिकली इस, इस इन वर्ड में डिफरेंस क्या है, तो आपको समझना है कि जब आप कोई फंड खरीदने जाते हैं तो जितने भी लोग आपके पास फंड बेचते हैं तो वो जो फंड होता है वो कोई ना कोई एजेंट आपको बेच रहा होता है, तो वो रेगुलर वर्ड वहां पे इस्तेमाल करते हैं, जबकि होना चाहिए डायरेक्ट।
हम्म। हम्म। राइट। राइट राइट। अच्छा। हाँ, मैं अगर सपोज जाता हूँ किसी कंपनी की वेबसाइट पे जाता हूँ, म्यूचुअल फंड मैंने खरीदना है, तो वहाँ ऑप्शन आता है, तो रेगुलर जहाँ पे आ रहा है उसको मैंने क्लिक नहीं करना है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ, आपको डायरेक्ट वर्ड वहां पे पे क्लिक करना है, डायरेक्ट वर्ड पे।
और समटाइम ऐसा भी रहता है सर कि डायरेक्ट वर्ड होता ही नहीं कई जगह पे,
हाँ जी, अगर डायरेक्ट वर्ड नहीं है तो भी वो रेगुलर ही फंड है।
रेगुलर फंड है, तो वहाँ से हमें, अच्छा उसमें एक आम आदमी को क्या करे, कहाँ जाए वो, उसको समझ नहीं है, ऑनलाइन की उतनी समझ नहीं है, तो क्या करे वो?
हाँ हाँ, उसको कुछ कुछ नहीं करना। सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है कि निफ्टी इंडेक्स फंड में निवेश कैसे करना है। तो निवेश करने के लिए आपको वो फंड में एसआईपी स्टार्ट करनी चाहिए।
हाँ, यस। राइट।
एसआईपी का मतलब होता है मंथली कुछ ना कुछ पैसे आपको इन्वेस्ट करने हैं।
राइट।
तो आपको फंड हाउस में जाना है। कहाँ पे जाना है?
हम्म।
बहुत सारे फंड हाउस है, SBI mutual fund, Axis mutual fund, बहुत सारे हैं।
अच्छा।
मैं किसी एक का भी नाम नहीं ले रहा हूँ। आईडीएफसी है, जितने भी म्यूचुअल फंड है लगभग सभी के पास ये वाला फंड होता है।
मतलब शहर में उसकी ब्रांच कहाँ पे है वो हम ढूंढे और वहाँ पे चले गए।
हाँ, वो आप, हाँ जी, हाँ जी, आप वो ब्रांच ढूंढे और वहाँ पर जाएं और उनको बोलें कि मुझे NIFTY इंडेक्स फंड डायरेक्ट और ग्रोथ, ये उसका पूरा नाम है, Nifty index fund direct growth.
ठीक है सर। हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा, okay.
अगर समझिए आप जा रहे हैं एसबीआई म्यूचुअल फंड के यहाँ पर, तो आपको उसका पूरा नाम होना चाहिए SBI Nifty index fund direct growth. वहाँ जाके उनको बोलना है कि मुझे इसमें एक एसआईपी स्टार्ट करनी है। एसआईपी का मतलब मैं ऐसी इंस्ट्रक्शन देने वाला हूँ जिसमें हर महीने कुछ ना कुछ पैसा निवेश होता रहेगा।
हम्म। राइट।
इसमें पैसा निवेश करने के मिनिमम जो होता है फाइव हंड्रेड रुपीज़ से भी आप इसमें इनमें निवेश कर सकते हैं।
अच्छा, स्टार्ट कर सकते हैं, राइट।
हाँ जी,
अगर मैं वहाँ पे गया तो वो मुझे ऑफर करेंगे कि नहीं ये आप रेगुलर में चले जाओ, ऐसा कुछ भी रहता है समटाइम?
हाँ जी, हाँ, वो हाँ बिल्कुल ऐसा रहता है। उसका रीज़न ये होता है कि वो जो ए, वहाँ पे लोग होते हैं वो आपको वो फंड बेचने की कोशिश करते हैं जिसमें उनको भी थोड़ा अर्निंग हो, क्योंकि उनका घर उसी जॉब से चल रहा होता है, वही उसकी जॉब प्रोफाइल होती है उनकी।
हम्म। हाँ।
तो वो ऐसा डिमोटिवेट आपको कर सकते हैं कि यार इसके फंड का देखो रिटर्न अच्छा नहीं है, आप इसमें आइए यहाँ पर।
हम्म।
परंतु आपको स्टिक रहना है क्योंकि यहाँ पर पैसे आपका कभी भी ज़ीरो नहीं होगा।
उसका एक सिंपल तरीका अगर एक आम आदमी जानना चाहे सर कि मैंने ये देखना है, ये तो तय हो गया। अच्छा, NIFTY फंड NIFTY में अगर हम डाल रहे हैं तो फिर तो कोई कन्फ्यूज़न है ही नहीं, वो वो सिंपल है, हम जाएंगे और कहीं से भी करवा देंगे।
जी, कोई कंफ्यूजन नहीं। हाँ जी, हाँ जी, जी।
अच्छा, रेगुलर में अगर हम जा रहे हैं तो उसमें क्या कमीशन हमें ज़्यादा देना है या वन टाइम देना पड़ता है, उसका क्या सिस्टम रहता है?
देखिए, किसी भी म्यूचुअल फंड में रेगुलर में और डायरेक्ट में जो फ़र्क होता है वो लगभग लगभग दो परसेंट का होता है।
अच्छा, दो परसेंट तो बहुत बड़ा हिस्सा है सर।
हाँ जी, हाँ जी। जो जो हाँ, जो नॉर्मल म्यूचुअल फंड होते हैं उसमें क्या होता है, वो दो दो परसेंट ढाई ढाई परसेंट उसका एक्सपेंस रेशियो बोलते हैं, उसको एक्सपेंस रेशियो लेते हैं।
अच्छा।
अगर रेगुलर की जगह पे मैं इनडायरेक्ट और डायरेक्ट वाले पे जाता हूँ तो वो एक डेढ़ परसेंट कम हो जाता है उसमें, परंतु वो होता है एक्टिवली मैनेज्ड फंड्स में।
अच्छा, ओके।
ये है NIFTY इंडेक्स फंड, ये बेसिकली पैसिवली मैनेज फंड है, तो इसमें वो एक परसेंट भी नहीं होता, इसका expense ratio point one, point one three ऐसे होता है, तो पूरा दो परसेंट इसमें बचता है।
राइट राइट। हाँ, ओके। राइट राइट। अच्छा, थैंक यू सो मच दोस्तों।
हाँ जी।
जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा नया एपिसोड हर मंगलवार को रात्रि आठ बजे आ जाता है। हम लोग इसको लेके बहुत मेहनत करते हैं, एक टीम है इसके पीछे, बहुत सारा हार्डवर्क हम लोग कर रहे हैं। आपका सपोर्ट चाहिए, इसी प्रकार से आप सपोर्ट देते रहेंगे तो हम वो सारी जानकारी जो एक डायरेक्ट सेलर के लिए ज़रूरी है, डायरेक्ट सेलर के एक आम व्यक्ति के लिए ज़रूरी है, हम कोशिश करेंगे हम वो आपको प्रोवाइड करें। और जिस प्रकार आज हमने Investment पे थोड़ा बातचीत की, तो Direct Selling के अलावा, Direct Selling के स्पीकर्स के अलावा भी अगर आप चाहते हैं कि कोई पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट पे बात होनी चाहिए तो वो भी आप हमें ज़रूर बताइए। एक बार फिर आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।